नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है बिहार शिक्षक नियोजन बहाली प्रक्रिया को लेकर। आप यहाँ पे देख सकते हैं, कहा जा रहा है कि 31 प्रारंभिक यानी वन टू एट के लिए एक हाई स्कूल व टू प्लस टू स्कूल यानी कि दो प्लस टू स्कूल के फर्जी शिक्षकों पर दर्ज कराई गई प्राथमिकी। जी हाँ, इतने शिक्षक पे प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। किस लिए कराई गई है वो हम आपको बता देते हैं। ये फर्जी तरह से काउंसलिंग करवाए थे। <clears throat> 2006 से 2015 तक नियोजित शिक्षकों के शैक्षणिक व प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों की जांच कर रहा है निगरानी विभाग। निगरानी ने फर्जी प्रमाण पत्रों पर बहाल इन शिक्षकों पर दर्ज कराई है प्राथमिकी। जी हाँ, अब इन शिक्षकों का नाम भी हम आपको ज़रूर बताएंगे कि कौन-कौन लोग ये इसमें शामिल है जो पूरी तरह से पकड़े गए हैं। तो इस खबर को विशेष नज़र से देखते हैं और विस्तार से देखते हैं कि इस खबर में ऐसा क्या निकल के आ रहा है जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। ये खबर पहले ही हम आपको बताते हैं, ये खबर मधुबनी से चल के आ रही है और भास्कर न्यूज़ के तरफ से जो दैनिक भास्कर है उस न्यूज़ में इसको आज के डेट में इसे प्रकाशित किया गया है। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। उससे पहले अगर मेरे यूट्यूब चैनल पे नए आए हैं और अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस, ताकि बिहार शिक्षक नियोजन से रिलेटेड या टीचर से रिलेटेड या बहाली से रिलेटेड कोई भी बड़ी खबर आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और इस वीडियो का आप लाभ उठा सकें। और जो लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए, लाइक कर लीजिए, अन्यथा भावनाओं में बह जाइएगा और लाइक करना भूल जाइएगा। जिले में यानी कि मधुबनी जिले में फर्जी शिक्षकों से संबंधित मामला लगातार सुर्खियां बनती जा रही है। जी हाँ, इस जिला में लगातार सुर्खियां बनती जा रही है क्योंकि यहाँ फर्जी बाड़ा हुआ है। साथ ही लोगों के मन में यह सवाल उठते रहे हैं कि जिन शिक्षकों पर निगरानी विभाग के द्वारा प्राथमिकी दर्ज की गई है उनकी बर्खास्ती या सेवा समाप्ति की कार्रवाई हुई है या नहीं। जी हाँ, जो उन शिक्षकों को बर्खास्त किया गया है, उनकी नौकरी से उनको निकाला गया है, तो उनके लिए सेवा समाप्त है या उनका पेमेंट अभी भी बन रहा है या उन पर कोई कार्रवाई हुई है या नहीं। निगरानी विभाग निगरानी विभाग की माने तो उन्होंने अब तक 31 प्रारंभिक व एक हाईस्कूल व दो प्लस टू हाईस्कूल के शिक्षकों पर संबंधित थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। जी हाँ, इतने टीचर जो हैं उन पे ऑलरेडी शिक्षा विभाग की तरफ से एफआईआर यानी कि जिसको हम लोग बोलते हैं प्राथमिकी या जिसको हम लोग बोलते हैं केस, वो दर्ज करा दिया गया है। लेकिन शिक्षा विभाग के द्वारा उन लोगों को अब तक सिर्फ पंडौल की दीपा कुमारी व साहर घाट की आशा कुमारी की बर्खास्तगी की ही जानकारी दी गई है। पकड़े गए हैं इतने लोग, लेकिन जो कैंडिडेट को निकाला गया, जो शिक्षक को निकाला गया, वो दो ही कैंडिडेट हैं। और कौन है? तो पंडौल की दीपा कुमारी और साहर घाट की आशा कुमारी, दोनों फीमेल कैंडिडेट है। दोनों फीमेल कैंडिडेट को ही बर्खास्त कर दिया गया है और ये जानकारी दी गई है, बर्खास्त करने की ये जानकारी दी गई है। आगे है कि अन्य की जानकारी शिक्षा विभाग से उन लोगों की उपलब्ध नहीं हो पाई है। जी हाँ, जो और भी जानकारी है उन लोगों को अभी तक उपलब्ध नहीं हो पाई है। नियोजित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों के शैक्षणिक व प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों के जांचकर्ताओं ने बताया कि अगर हम लोग को यह बर्खास्तगी की जानकारी दे दी जाएगी तो रिपोर्ट तैयार करने में भी आसान होगी। जब उनको ये जानकारी दी ही नहीं गई है तो वो रिपोर्ट आखिर बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे? जो जांच करता है, जो निगरानी विभाग से जांच किया जा रहा है, सिर्फ विभाग की तरफ से दो ही हैं, एक जो है दीपा कुमारी, एक आशा कुमारी। मालूम हो कि जिले में निगरानी विभाग द्वारा जिले में वर्ष 2015 से 2016 से 2015 तक नियोजित हुए शिक्षकों को शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों की जांच की जा रही है। वहीं हाई स्कूल के शिक्षक अमरजीत कुमार, प्लस टू विद्यालय के शिक्षक विनोद कुमार <clears throat> यादव एवं सुमन कुमारी पर निगरानी के द्वारा जांच में फर्जी पाए जाने पर वर्ष 2006 से 2015 में ही प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी, लेकिन अभी तक उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि निगरानी ने फर्जी प्रमाण पत्रों पर बहाल इन शिक्षकों पर दर्ज कराई है प्राथमिकी, और कौन कौन है जिनका नाम अभी हम आपको बताने जा रहे हैं। निगरानी विभाग द्वारा प्रारंभिक विद्यालयों में कार्यरत फर्जी नियोजित शिक्षक पर पहली प्राथमिकी झंझारपुर थाने में शीला कुमारी पर वर्ष 2018 में दर्ज कराई गई थी। जी हाँ, जो एक शीला कुमारी है प्राथमिक झंझारपुर थाने के हैं, उन पे ये केस 2018 में ही दर्ज हुआ था। अंधरा ठाटी थाने में वंदना कुमारी के खिलाफ, यूनिस अहमद के खिलाफ खुटौना थाने में प्राथमिकी दर्ज करवाई गई थी।
वर्ष 2019 में किशोर दास के खिलाफ बासोपट्टी थाने में, तो कमलेश कुमार राय के खिलाफ खजौली में, <clears throat> धनेश्वर कुमारी का पंडौल में, छेदी प्रसाद शाह <clears throat> को लौखा में, मंजू कुमारी का खुटौना में, अजय शंकर चौधरी का बेनीपट्टी में, देवनारायण साहू का साहर घाट में, महाकांत तिवारी का मधेपुर थाने में, टॉकेश्वर नारायण का खुटौना में, धर्मेंद्र कुमार पासवान का आंध्रा ठाठी में, रेणु कुमारी का लखनौर में, पुष्पा देवी का लखनौर में, बीना कुमारी का लदनिया में, सरोज कुमार का अरेर अरेर थाने में सहित दो अन्य फर्जी शिक्षकों के विरुद्ध संबंधित थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। जो इतने टीचर का नाम हमने आपको बताया, इन पे प्राथमिकी दर्ज ऑलरेडी हो गया है। अब आइए वर्ष 2020 में जिन शिक्षकों पर निगरानी ने प्राथमिकी दर्ज कराई है उनमें कौन-कौन है, तो किरण कुमारी के खिलाफ साहरघाट थाने में प्राथमिकी दर्ज करवाई गई। किरण कुमारी के खिलाफ मधवापुर में, सिख कुमारी के खिलाफ बासोपट्टी में, अजय कुमार के खिलाफ बिस्पी में, चंदा कुमारी यादव के खिलाफ साहरघाट में व विशाल कुमार के खिलाफ हरलाखी थाने में प्राथमिकी दर्ज करवाई गई है। जबकि वर्ष 2021 में जिन फर्जी शिक्षकों के विरुद्ध निगरानी ने प्राथमिकी दर्ज करवाई है उनमें संजय कुमार के खिलाफ लौखा थाने में, करमवीर कुमार उर्फ भारत भरत भाग के भगत के खिलाफ साहा साहरघाट में, ममता कुमारी के खिलाफ बेनीपट्टी में व किशोर पासवान के खिलाफ अरेर थाना में प्राथमिकी दर्ज करवाई गई है। तो ये सारा अपडेट हमने अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको दिया दोस्तों। और भी फर्जी से रिलेटेड कोई भी बड़ी खबर आएगी तो वो अपडेट हम आपको जरूर देंगे। तो फिलहाल ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।